स्वागत है आपका पब्लिक वॉइस के विशेष बुलेटिन World Roundup में। रूसी सेना ने यूक्रेन के 107 तोपखाने का सफाया किया, 21 ड्रोन गिराए। पेश है यूक्रेन युद्ध का लेखा जोखा। रूस यूक्रेन युद्ध में रूसी सेना लगातार बढ़त बनाए हुए है। रक्षा मंत्रालय ने जानकारी दी है कि उनकी मिसाइल ट्रूप्स और आर्टिलरी यूनिट्स ने यूक्रेन के 107 तोपखाने और ठिकानों को नष्ट कर दिया है। इसके अलावा 131 इलाकों में दुश्मन के सैनिकों और हथियारों पर हमला किया गया है। आसमान पर भी रूसी हथियारों का पूर्ण कब्जा नजर आया, जिसका डाटा इस प्रकार है। एयर डिफेंस यूनिट्स ने खारकोव क्षेत्र के वेलिकी वेसलोक और ओल्शाना, लुगांस्क पीपुल्स रिपब्लिक के लिसिचांस्क, डोनेट्स्क पीपुल्स रिपब्लिक के बेरेस्टोवोय, जॉर्जीवका और गोरलोवका, जपोरोजिए क्षेत्र के टोकमाक और मिरने के पास 21 ड्रोन को मार गिराया है। साथ ही आठ हाइमर्स एमएलआरएस मिसाइलों को भी हवा में ही नष्ट कर दिया गया है। रूसी रक्षा मंत्रालय ने युद्ध में अब तक यूक्रेन का कुल नुकसान का लेखा पेश किया। रक्षा मंत्रालय ने बताया कि अब तक इस विशेष सैन्य अभियान में रूसी सेना ने कुल पाँच सौ सड़सठ हवाई जहाज, दो सौ पैंसठ हेलीकॉप्टर, दस हजार छह सौ इकतालीस ड्रोन, चार सौ अड़तालीस एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम, चौदह हजार पाँच सौ अठासी टैंक और अन्य बख्तरबंद वाहन, एक हजार दो सौ दो एमएलआरएस से लैस लड़ाकू वाहन, सात हजार सात सौ चार फील्ड आर्टिलरी तोप और मोटा, साथ ही सत्रह हजार तीन सौ छिहत्तर विशेष सैन्य उपकरणों को नष्ट कर दिया है। रूस का दावा। रूस का दावा है कि वह यूक्रेन के नाजीवाद के खिलाफ लड़ रहा है और अपने लक्ष्यों को हासिल करने के लिए दृढ़ संकल्पित है। वहीं यूक्रेन और पश्चिमी देश रूस के इस दावे का खंडन करते हैं और यूक्रेन के खिलाफ युद्ध को अन्यायपूर्ण मानते हैं। अब एक नज़र ताज़ा खबर। रूसी मिसाइलों ने यूक्रेन के तेल रिफाइनरी पर किया हमला। यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की ने की दुनिया से मदद की गुहार। रूस यूक्रेन युद्ध का वैश्विक अर्थव्यवस्था पर बुरा प्रभाव। हम दुनिया भर में चल रहे युद्ध क्षेत्र पर अपनी गहरी नज़र बनाए हुए हैं। हमें आशा है कि हम आपको महत्वपूर्ण खबरें बिना किसी बदलाव के पहुंचाते रहेंगे। बने रहें हमारे साथ और देखते रहें पब्लिक वॉइस। आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। प्ले स्टोर पर जाएं और सर्च करें OTT live.
Bharat का ओटीटी प्लेटफॉर्म जहां आपको मिलते हैं न्यूज और व्यूज चैनल, मनोरंजक फिल्म और वेब सीरीज। ओटीटी लिव अभी डाउनलोड करें।